Hello friends, welcome to my new YouTube video. So today we discuss about the Ilbert Bill controversy. जो Ilbert Bill था ये इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो Ilbert Bill जो था 1883 में ये इंट्रोड्यूस किया गया by the Lord Ripon's government. तो ये क्यों इंट्रोड्यूस किया गया? Because no magistrate or session जज could try a European British subject unless he himself was a European by British. कोई भी जो इंडियन था एक ब्रिटिश को ये कोर्ट में इन पर फैसला नहीं सुना सकता, इसके लिए एक ब्रिटिश ही चाहिए होता था जो कि इनको फैसला, इन पर फैसला सुना सकता था। तो बिल इंट्रोड्यूस किया गया 1883 में, जिसको के बाद में Ilbert Bill कहा गया। ये इल्बर्ट जो था इसका पूरा नाम सीपी इल्बर्ट था और ये लॉ मिनिस्टर था एट दैट टाइम और अच्छा दोस्त भी था lord Ripon का। तो ये बिल अपोज किया गया बाय ब्रिटिश मैन, क्योंकि ये चाहते थे, ये समझते थे कि जो इंडियन है ये इन्फीरियर हैं और ये बिल पास नहीं हो सका और lord Ripon को बहुत ज़्यादा अपोजिशन फेस करनी पड़ी। लेकिन after some improvements this will, this bill could be passed in 1884। 1884 में दोबारा ये बिल पास हुआ, uh, कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट्स की गई इस बिल में। तो अब जो था now convicted persons presented in any court, अब जो कन्विक्टेड पर्सन होते थे किसी भी कोर्ट में वो प्रेजेंट किए जाते थे और but the decision was reserved with the bench of 12 jurist out of which 7 were English और यूरोपियंस। अब 12 मेंबर्स या 12 जूरिस्ट जो थे ये इस पर फैसला सुना, सुनाते थे। 12 जूरिस्ट बेंच जो रिजर्व किया गया उसमें से 7 जो थे इंग्लिश थे और अब ये फैसला सुनाएँगे किसी भी यूरोपियन पर। और लेकिन इसमें जो थे ट्वेल्व में से सात यूरोपियन थे, बाकी इसमें इंडियन थे। सो फाइनली इंडियन भी जो थे ये भी किसी यूरोपियन पर फैसला सुना सकते थे। तो ये था आपका Ilbert Bill. तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।